केंद्र सरकार ने आली लड़कियों की शादे की उम्र को 18 साल से बढ़ा कर 21 साल कर दिया केंद्र के इस फैसले का जहां कई लोगों ने स्वागत किया वहीं AIMIM सांसद अस्दुदीन ओवेशी पी ए मोदी पर गुसा हो रहे हैं यहीं नहीं उन्होंने मोदी सरकार को मुहले का अंकल तक कह डाला वहीशी ने अपने ट्वीट में लिखा कि महिलाओं के लिए शादी की नियूनितम उम्र को 18 से बढ़ा कर 21 साल करने के प्रस्ताव को मोदी सरकार ने मंजूरी दे दी है ऐसी पित्र सतात्मक्ता मोदी सरकार की नीती बन चुकी है इससे बहतर करने की उम्मीद भी हम सरकार से करना छोड़ चुके हैं और अवेशी यहीं नहीं रुके, वो आगे लिखते हैं कि 18 साल के लोग कानुनी तोर पर अनुमंद पर हस्ताक्षव कर सकते हैं कारोबार चला सकते हैं, चुनाओं में प्रधान 만त्री, सांसद और विधायक चुन सकते हैं लेकिन शादी नहीं कर सकते 18 साल के उम्र में भारत के नागरिक यौन संब्द बना सकते हैं बिना शादी के रह सकते हैं लेकिन शादी नहीं कर सकते 18 साल के किसी भी मर्द और और ओरत को शादी करने का हक होना चाहिए कानूनी तोर पर 18 साल के उम्र के लोगों को बालिक समझा जाता है और उन्हें अपने नीजी जिन्दगी को अपने मर्जी से जिने का हक है तो शादी के मामले में ऐसी रोक टोक क्यों? इसके बाद उन्होंने मोधी सरकार को महले का दक्यानुसी अंकल कहते हुए कहा कि मोधी सरकार एक महले के दक्यानुसी अंकल की तरह बन चुकी है नागरी क्या खाएंगे, किसे और कब शादी करेंगे, किसे पूझेंगे इन सब में सरकार की दखल अंदाजी बढ़ती जा रही है सरकार को, नौजवानों को नाबालिक बच्चों की तरह देखना बंद करना चाहिए उन्हें अपनी जिन्दगी से जुड़े अहम फैसले, खुद लेने की इजाज़त होनी चाहिए बहराल, और इसके इस बयान पर आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं टेम, खबर अपडेट